यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ शिमला में जल संकट को लेकर बुदवार को फिर से सुनवाई हुई और इस दोरा नगर निगम शिमला ने बताये कि राज रुदानी में पानी की कमी को दूर करने के लिए जोन बाइस पानी दिया जा रहा है पहले जोन में मंगलवार को पानी की सप्लाई की गई दूसरे जोन में बुदवार को सप्लाई हुई है और तीसरे जोन में पानी की सप्लाई गुरवार को की जाएगी नगर निगम आयुक्त ने अदालत को बताए कि इसी तरह से आगे भी पानी की सप्लाई जारी रहेगी Legal Service Authority ने अदालत को बताए कि कंट्रोल रूम में 16 पैरा लीगल स्वें सेवक और 4 वकीलों को तेनाथ किया गया है जो कि अपने सेवाएं 24 घंटे दे रहे हैं कोट मित्र ने अदालत को बताए कि ऐसे स्थिति से निपटने के लिए पहले वाटसेप ग्रूप बनाये गया था लेकिन अब इसे बंद कर दिया गया है अदालत ने इसे तुरंत प्रभाव से चालू करने के आदेश और नगर निगम के सहाय कायुक्त को इसे चलाने के आदेश दिये है निगम ने अदालत को बताए कि शिमला को 6 जोनों में बाटा गया है जिनमें 62 की मैन को तेनाथ किया गया है और अदालत ने सभी कीमेन को चताया है कि यदि उन्होंने अपने सेवाय देने में कोताही बरती तो उनके खिलाफ अनुसाशनात्मक कारवाई की जाए और इस दोरान हाई कोट ने शहर के 224 उन होटेल्स को पानी के कनेक्शन भी काटने के आदेश दिये जिनोंने अभी तक अपना बकाया बिल नहीं वरा है और मामले के आज भी सुनवाई होगी तक और रखी सुनवाई होगी और मामले का कि उनके ब